नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने चैनल सुभम लेक्चर पर फ्रेंड इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि नेत्र की समंजन छमता किसे कहते हैं ठीक है तो नेत्र की समंजन छमता कि मैं आपको इस वीडियो में परिभासा बताऊंगा थोड़ा सा च some more lesson, आफ आई ठीक है, तो darling जिए है नेतर की समाजन छंबता आप देखिए, तो अगर चैनल पर नए है तो channel को subscribe और के bell icon को press करने तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि नेतर की समाजन छंबता की definition, क्या होती है, तो नेतर की वह क्हमता अब नेतर, नेतर क्या है जिसके दोरा हम देखते हैं उसे नेतर कहते हैं ठीक है तो नेतर की वह छमता जिसके कारण नेतर लेंस की फोकस दूरी में नेतर लेंस के है हमारे नेतर के अंदर नेतर लेंस पाय जाता है ऐसे कारणिया जैसे पाय जाते हैं पुतली पाय जाती है वह ऐसे ही नेतर लेंस भी तो देखें डिफनिशन नेत्र की वह छमता जिसके कारण नेत्र लेंस की फोकस दूरी तो सायद आप लोग जानते हैं होंगे ठीक है आपको समझा देता हूं लेकिन कबसे पहले आपको डिफनिशन अच्छे से आनी चाहिए तभी आप इसका चित्र समझ पाएंगे देखें फ्रेंड नेत्र की वह छमता जिसके कारण नेत्र लेंस की फोकस दूरी मतलब नेत्र जो है अपने नेत्र में लेंस लगा होता है वो लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन करके नजदीक और दूर की वस्तूओं को देख सकता है तो इससे क्या कहता है फ्रेंड नेत्र की समझन चमता अब इसका सिंपल अगर डेफिनिशन देखा जाए तो नेत्र में एक छमता पाई जाती है कि वह अपने लेंस की फोकस दू जा देता हूं कैसे इसकी चाहिता से ठीक है तो देखिए यह है आपका नेत्र यह पूरा जो है यह आपका नेत्र है ठीक है अब इसमें यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि एक लेंस लगा होता है क्या लगा होता है फ्रेंड एक लेंस लगा होता है अब इसी लेंस की छम की दूरी क्या है फोकस दूरी तो यही नेत्र लैंस जो है फ्मेंड इसी को होता है इसी नेत्र में उजिकी यह चंटा पायी है और उसी को हम लोग पहते हैं फ्रेंड क्या नेत्र की समझन शम्ता तो आई हो कि आपको इतना समझ में आ गया होगा कि नेत्र की समझन शम्ता क्या है यह आपकी बोड एक्जाम में भी पूछा जा चुका है दो इयर तो इसे आप ध्यान से पढ़िएगा ठीके फ्रेंड तो नेत्र की समझन शम्ता आपको समझ में आ गया होगा तो मैं फिर से बता दिता हूं इसका डिफिनीशन नेत्र की वाच शम्ता जिसके कारण नेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिभरतन करके नजदीक वादूर की वस्तूं को असपश्ट रूप से देखा जा सकता है समझन करता है अभी यहां पर फ्रेंड एक चीज आप और ध्यान दीज़े जो की इंपॉर्टन है ये एक टापिक है कि जितनी नजदीक वस्त को यानि कि जितनी भी नजदीक वस्त को हम देखेंगे जो जितना नजदीक होगा यानि कि जितना भी पास वस्त होगा उसे देखने के लिए समंजन छमता अधिक लगानी पड़ेगी नेत्र को समंजन छमता जो है अधिक लगानी पड़ेगी यानि कि आपास की वस्तों को देखने के लिए क्या होता है समंजन सम्ता अधिक लगानी पड़ती है नेत्र को ठीक है और समंजन सम्ता लगाने की भी एक सीमा होती है यानि कि इसकी एक लिमिट होती है ऐसे नहीं कि समंजन सम्ता लगा दिया जाए ठीक है इसकी एक सीमा होती ह वह निकर्तम दूरी जहां तक यह देख सकता है वह असपस्ट द्रिष्ट की नियुनतम दूरी कहलाती है और असपस्ट द्रिष्ट की नियुनतम दूरी क्या होती है इसे भी आप लोग इसी में समझ लेजिए असपस्ट द्रिष्ट की नियूनितम दूरी ये फ्रेंड आपको नियूमेरिकल लगाने में भी उपयोग करना होगा तो जो असपस्ट द्रिष्ट की नियूनितम दूरी होती है वो होती है फ्रेंड 25 सेंटीमिटर क्या होती है फ्रेंड असपस्ट द्रिष्ट की जो नियूनितम दूरी होती है वो 25 cm होती है यदि वस तु आँख से 25 cm की कम दूरी पर होगी तो वह असपस्ट दिखाई नहीं देगी यानि कि फ्रेंड अगर पचीस संटीमेटर के ज्यादा दूरी पर है तब तो आपको वस्त अच्छे से दिखाई देगी अगर कम दूरी पर है तो वस्त अच्छे से दिखाई नहीं देगी ठीक है तो यह थी फ्रेंड असपष्ट द्रिष्ट की निवनतम दूरी अब अगर अस्पष्ट द्रिष्ट की निवनतम दूरी की आपको परिभासा बतानी है तो आप लिख सकते हैं कि वह निकरतम दूरी जहां तक आख अधिकतम समंजन छमता लगा कर अस्पष्ट देख सकती है क्या कहलाती है अस्पष्ट द्रिष्ट की निवनतम दूरी कहलाती है तो फ्र तो नेतर की समंजन शम्ता मैं आपको पढ़ा रहा था जिसमें मैंने आपको इसकी definition बताई और ये भी बताई कि जितनी नजदी कोस्त होगी उसकी समंजन शम्ता उतनी ही अधिक होगी और असपस द्रिष्ट की नियुनतम दूरी 25 cm होती है तो फ्रेंड वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो में फिलाए देतना ही तो इस वीडियो में फिलाए देतना ही जद्ट